इस वीडियो में हम जानेंगे कि private photo vault से डिलीट हुए फ़ोटो को वापस कैसे लाया जाता है। तो अगर आप अपने मोबाइल के पर्सनल फ़ोटो को छुपाने के लिए इस वाले private photo vault का private photo vault hide private photo and video इस वाले ऐप का इस्तेमाल करते थे और आपका फ़ोटो इस एप्लीकेशन से डिलीट हो गया है तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके private photo vault से डिलीट सभी फ़ोटो को आप रिकवर कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि हम अपने private photo vault से डिलीट सभी फ़ोटो को वापस कैसे ला सकते हैं। तो private photo vault से डिलीट सभी फ़ोटो को वापस लाने के लिए आपको प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन का नाम है डिस्क डिगर। यहाँ पर आपको डिस्क डिगर सर्च करना है और आपको इस वाले एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्ट बेसिक फ़ोटो सर्च का, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। अलाउ पर क्लिक क्लिक करने के साथ ही आपके private photo vault से जितने भी फ़ोटो डिलीट हुए होंगे सभी को स्कैन करेगा। अगर आपके private photo vault से ज़्यादा फ़ोटो डिलीट हुए होंगे तो इस एप्लीकेशन को थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है, अतः आप यहाँ पर स्कैन कंप्लीट होने तक वेट कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं मेरे private photo vault से सभी डिलीट फ़ोटो यहाँ पर स्कैन हो रहा है। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है मेरा स्कैन, तो ओके करते हैं। और उसके बाद आपके private photo vault से जितने भी फ़ोटो डिलीट हुए होंगे यहाँ पर आपको सभी शो होने लगेंगे। तो हमें इस फ़ोटो को रिकवर करना है, इस फ़ोटो को वापस लाना है। तो आप जिस फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं उसके बॉक्स पर क्लिक करके आप बारी बारी से सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप सभी फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं तो उसके लिए ऊपर आपको थ्री डॉट मिलेगा, तो थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करना है। सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करने के साथ ही आपका सभी फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे आपको रिकवर मिलेगा, तो रिकवर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आने के बाद इस बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप उस फाइल या फोल्डर को सिलेक्ट कर लीजिए जिस फाइल या फोल्डर में अपने सभी फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं। यहाँ पर ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करके आप इंटरनल मेमोरी, फ़ोन स्टोरेज जो भी हो सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप उस फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से हम डी सी I M folder को सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सेलेक्ट मिलेगा, तो आपको सेलेक्ट पर क्लिक करना है। इतना कर देने के बाद आपका सभी फ़ोटो आपके मोबाइल के गैलरी में या आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर के डी सी I am file में रिकवर हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने private photo vault से डिलीट सभी फ़ोटो को वापस ला सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।